Hello everyone, this is Priti here, आज का अपना वीडियो 132 के भी पावर हाउस से रिलिटेड है, जो की 2nd year and 3rd year दोनों ही year की बच्चों के लिए important है, 3rd year में ये unit number 8 है, जिसमें हमारा single line diagram बनाना होता है, and 2nd year के बच्चे training करने जाते हैं तो उनके लिए भी important है, आप लोगों को file बनानी पड़ती है, और उसमें देखना पड़ता है कि किस तरीके से single line diagram बना होता है, कहां कहां सारे equipment लगे हुए थे, किस connection में, series में, parallel में, तो सबसे पहले हमारा आता है control room, यहां से हमारा पूरा control होता है, yard का, switch yard का, remotely हम यहां से पूरे switch yard को control कर सकते है, control room से, यहां पे सारे panel लगे हुए फिर उस से नीचे उतरी है, isolator पे, then CT पे current transformer, and then हमारी supply आई यह circuit breaker पे, circuit breaker के बाद में हमारी supply जाती है, main bus पे, main bus पे जाने के बाद हमारा equally, हमारा जो voltage हो डिस्टिवूट हो जाता है, main bus के साथ ही हमारे potential transformer connected होते हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हो, potential transformer हमेशा पैल कहां लगा होता है, हम पहले ही upload कर चुके हैं, जिनके link description box में uploaded है, अब इनका detail video हम बाद में देखेंगे, thank you for watching